प्यारे बच्चों, आज हम कैदी और कोकिला कविता करेंगे। इस कविता में माखनलाल चतुर्वेदी ने पराधीन भारत में कैदियों के साथ अंग्रेज़ों द्वारा किए गए व्यवहार को दर्शाया है। किस प्रकार कैदी अपना जीवन चार दीवारी में रहकर उनके अत्याचारों को सहन करता है। और वहीं एक कोयल जो मधुर गाना गाती है, मधुर स्वर में आलाप करती है, उसके मध्य और कवि के मध्य जो वार्ता होती है, जो वार्तालाप होती है, उसी के बारे में इस कविता में बताया है। कविता में कहते हैं, पहले हम कठिन शब्द कर लेते हैं। क्या गाती हो, क्यों रह रह कर रह रह जाती हो? कोकिल, बोल, बोलो तो क्या लाती हो? संदेशा किसका है? कोकिल, बोलो तो। कोकिल, कोयल। कवि कहता है कि क्या गाती हो? प्रश्न कर रहा है कोयल से कि हे कोयल, तुम क्या गा रही हो? क्यों रह रह जाती हो? तुम रुक रुक कर क्यों बोल रही हो? कोयल, बोलो, क्या लाती हो? क्या किसी का संदेश लेकर आती हो? या कोई विशेष बात तुम कहना चाहती हो? हे कोयल, कुछ तो बोलो, कुछ तो बताओ। ऊँची काली दीवारों के घेरे में, डाकू चोरों बटमारों के डेरे में, जीने को नहीं देते नहीं पेट भर खाना, मरने भी नहीं देते तड़प रह जाना, जीवन पर अब दिन रात कड़ा पहरा, शासन है या तम का प्रभाव गहरा, हिमकर निराश कर चला रात भी काली, इस समय काली मई जगी क्यों आली। कहने का तात्पर्य है कि ऊँची काली दीवारों के घेरे में, जो जेल की जो दीवारें होती हैं वो ऊँची ऊँची होती हैं, उनकी ऊंचाई बहुत ऊँची ज़्यादा होती है और वहाँ कोई खिड़की दरवाज़ा, उनकी जो काल कोठरी होती है उसमें कोई खिड़की दरवाज़ा नहीं होता, तो वहाँ अंधेरा होता है, इसलिए उन दीवारों को यहाँ काली बताया है। कवि कहता है कि ऊँची काली दीवारों के घेरे में जहाँ डाकू, चोर, बटमार बटमार होते हैं जो यात्रियों को रास्ते में उनका सामान लूट लेते हैं, उनको कहते हैं बटमार। कि यहाँ इस काली ऊँची ऊँची काली दीवारों के घेरे में डाकू, चोर और लुटेरों के डेरे में, कि यहाँ डाकू, चोर और लुटेरे रहते हैं, जीने को नहीं देते पेट भर खाना, जीने को देते नहीं पेट भर खाना। यहाँ जेल में सही तरीके से, सही अच्छे से खाना भी नहीं दिया जाता कि जीने के लिए जितना भरपूर खाना चाहिए उतना खाना भी कैदियों को नहीं दिया जाता। मरने भी देते नहीं, तड़प रह जाना। ना ही उनको मरने के लिए मरने देते हैं ताकि एक ही दिन उनकी मृत्यु हो जाए और उनके ये दुख समाप्त हो जाए। कहने का तात्पर्य है कि ना तो उन्हें अच्छे से जीने के लिए पेट भर खाना दिया जाता है और ना ही उन्हें मारा जाता है, केवल उन्हें तड़पाया जाता है। जीवन भर अब दिन रात कड़ा पहरा है। लेखक कवि कहता है कि अब तो ऐसे लगता है जैसे मानो जीवन भर अब यही इसी तरह दिन रात उनकी ज़िंदगी पर कड़ा पहरा रहेगा। शासन है या तंब का प्रभाव गहरा। लेखक कवि कहता है कि पता नहीं ये अंग्रेज़ों का शासन है या उनका तंब होता है अंधेरा, उनके अत्याचारों का, उनके जुल्मों का प्रभाव है। हिमकर निराश कर चला रात भी काली है। हिमकर होता है चंद्रमा, कि उनके अत्याचारों को देखकर उनके जो कैदियों के प्रति उनका व्यवहार है उनको देखकर चंद्रमा भी निराश होकर चला गया। इसलिए चंद्रमा के जाने के बाद रात भी गहरी काली हो गई है। इस समय काली मई कालीमा मई जगी क्यों आली। कालीमा मई काले रंग की, हे काले रंग की कोयल जगी क्यों आली। आली शब्द है, इसे कहते हैं सखी को। सखी का ये पर्यायवाची है कि हे सखी, हे काले रंग की कोयल, तू इस समय क्यों जाग रही है। कहने का क्या तात्पर्य है कि यहाँ ऊंची ऊंची जो काली जेल की दीवारें हैं, जहाँ केवल डाकू चोर लुटेरे ही रहते हैं, जिनको ना तो अंग्रेजी शासन, अंग्रेजी जो अधिकारी हैं, अंग्रेजी के जो उच्च अधिकारी हैं जेल में रहने वाले, वो उनको ना तो अच्छी तरह से पेट भर खाना देते हैं जी जीने के लिए और ना ही उन्हें मरने देते हैं, वो सिर्फ उन्हें तड़फाते हैं। और कवि कहता है कि लगता है जैसे उनके जीवन पर अब दिन रात यही कड़ा पहरा रहेगा। उसे पता नहीं कि ये इतना भयंकर जो अत्याचार है, ये अंग्रेज़ों का शासन है या किसी अंधकार का प्रभाव है या उनके अत्याचारों का प्रभाव है। उनके अत्याचारों को देखकर चांद भी निराश होकर चला गया, इसलिए ये रात और भी काली दिख रही है। और हे कोयल, हे सखी, तू इस का, हे काले रंग की कोयल, हे सखी, तू इस काली रात में क्यों जाग रही है, क्यों बोल रही है। ये अगले में देखिए, क्यों हुक पड़ी? हुक होती है वेदना मतलब एक तो कोयल खुश होकर चहकती है, अपने स्वर में मिठास लेकर आती है, मृदुल कोमल भाव से बोलती है और एक वो बेचारी दुख से कैदियों के और जो हमारे उस समय जो आसपास के जो वातावरण था वहाँ का, उनको देखकर वो दर्द से दुखी थी, उनके कैदियों के दर्द से, उनके अत्याचारों को देखकर वो दुखी थी, इसलिए उस पर हुक बताया है उसको। वेदना होता है पीड़ा। क्यों हुक पड़ी? कवि कहता है, हे कोयल, तुम्हारे कंठ से वेदना के स्वर वाली ऐसी गहरी हुक क्यों निकल रही है? मतलब तुम्हारी जो स्वर थे वो मीठे थे, लेकिन अब इसमें वेदना वाले इतने दुख भरे स्वर क्यों निकल रहे हैं? कोयल बोलो तो क्या लूटा? कोयल बताओ तुम्हारा ऐसा किसी ने क्या लूट लिया है? मृदुल वैभव की रखवाली सी। कवि कहता है कि इतना तुम्हारा कंठ इतना कोमल और मृदुल है। वैभव मृदुल होता है मीठा, कोमल और वैभव स्मृति जिसके पास धन दौलत होती है, मतलब धन दौलत से तात्पर्य है उसका मीठा कंठ, उसका स्वर, उसके बोलने के जो की जो आवाज़ थी कोयल की, उसको यहाँ मृदुल वैभव बताया है। तो कवि कहता है कि तुम्हारा कंठ तो इतना कोमल और मृदुल है जैसे मानो ईश्वर ने तुम्हें बहुत सा धन दे रखा है और उसकी तुम रखवाली करते हो। तो कोयल बताओ तुम ऐसे क्यों बोल रही हो? तुम्हारे स्वर में इतनी दर्द, इतनी वेदना क्यों है? क्या तुम्हें किसी की रक्षा करने की का दायित्व सौंप दिया, किसी की रखवाली करनी है जो जिसके कारण तुम्हारे जो वेदना जो तो है तुम्हारे स्वर में दिखाई दे रही है, सुन रही है। क्या हुआ बावली? फिर कवि कहता है कि हे कोयल क्या हुआ? हे कोयल क्या हुआ? अर्धरात्रि को चीखी, अर्धरात्रि होती है आधी रात को इतना क्यों चीख रही है? कोयल बोलो तो, कोयल कुछ तो बताओ, क्या तुम पागल हो गई हो? किस दावानल की ज्वालाएँ हैं दिखी? कोयल बोलो तो। कि दावानल होता है जंगल की आग और ज्वालाएँ ज्वाला आग की लपटें। क्या तुमने किसी जंगल में आग देख ली है? किसी जंगल की आग को देख लिया है जिसकी ज्वाला से डरकर तुम इतना चिल्ला रही हो, इतना चीख रही हो? हे कोयल कुछ तो बोलो। समझ में आ गया बेटा? आगे का फिर हम अगली वीडियो में करेंगे। आप वीडियो देखते हो बेटा तो वीडियो देखने के बाद उसको अगर आपको अच्छी लगती है वीडियो, समझ में आता है तो उसे लाइक किया करो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि कोई भी नई वीडियो जब आती है तो वो आपको नोटिफिकेशन आ जाता है और आपको पता चल जाता है कि टीचर ने नई वीडियो डाल दी है। ठीक है, thank you.